अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने इमली को रात में ही भिगो कर रख दिया था। सुबह मैंने एक कढ़ाई के ऊपर छन्नी रख दी है। छन्नी के ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा सा इमली डालकर इसे हल्का हल्का सा दबाना शुरू करूँगी। ये रात भर से भीगी हुई है, इस इसलिए इसमें से पल्प अच्छी तरह से आसानी से सब बाहर आ जाएगा। जहाँ हमें ज़रूरत हो वहाँ हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और उसके बाद थोड़ी थोड़ी सी इमली डालकर अच्छी तरह से प्रेस करेंगे। देखिए इस तरह से सारा इमली का पल्प नीचे आ गया है और ये छन्नी में वेस्टेज बचा है, इसे हम फेंक देंगे। अब गैस को हम ऑन करेंगे। देखिए इस तरह से मेरा पल्प बनकर रेडी हो चुका है। फ्लेम को हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर 10 से 15 मिनट तक हम इसे पकाएंगे। देखिए पल्प के अंदर झाग आना शुरू हो गया है। मैं इस झाग को निकाल लूँगी, जिसकी वजह से हमारी चटनी काफ़ी ट्रांसपेरेंट बनकर रेडी होगी। देखिए इस तरह से सारा झाग निकाल लेना है और इसे पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और ये काफ़ी कम होना शुरू हो गया है। अब इसके अंदर मैं एक कप शक्कर डाल दूँगी, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर। मुझे लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा कम लग रहा है, इसलिए मैं इसमें हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर और डालूँगी। हाफ टी स्पून नमक, वन टीस्पून कुटा हुआ भुना ज़ीरा, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसी तरह से हम इसे पकने देंगे। दो दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लेकर उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसे भी इसमें डाल देंगे और इस स्टेज पर हम चम्मच को अच्छी तरह से हिलाते रहना है ताकि इसमें कहीं लम्स ना आ जाए। इस तरह से हमें पकाते पकाते दस मिनट तक हम और पकाएंगे। उसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर धीमे धीमे पकने देंगे। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। इस तरह से देखिए हमारा इमली की चटनी पककर तैयार हो गई है। अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए इस तरह से है। अभी हमें इसे थोड़ा सा और पकाना है जब तक ये पोरिंग कंसिस्टेंसी तक ना आ जाए। देखिए इस तरह से यह का, काफ़ी गाढ़ी होना शुरू हो गई है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में निकाल लेंगे। देखिए हमारी इमली की चटनी कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई है। Thank you for watching.